नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Welcome back to my YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों। एक बड़ी खबर, एक बड़ी अपडेट आ रही है शिक्षा विभाग की तरफ से, जो इस वीडियो में आज आपको हम देने वाले हैं। देख सकते हैं, अच्छे से पढ़ाने पर तनख्वाह बढ़ेगी वरना बर्खास्त होंगे शिक्षक। शिक्षा दिवस पर सीएम ने कहा, शिक्षा का बजट 25% होगा। 0.5 से भी कम बच्चे अभी स्कूल से हैं बाहर। हिंदुस्तान पाकिस्तान बंटवारे के खिलाफ थे मौलाना आज़ाद। शिक्षा पर सबसे ज़्यादा खर्च किया जा रहा है। तो हर एक अपडेट हम इस वीडियो में आपको हम देने वाले हैं। तो चलिए इस खबर को विस्तार से देखते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पे नए आए हैं और अभी तक आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन कर लीजिए प्रेस, ताकि पल पल का अपडेट आपको मिलता रहे। यहाँ पे देख सकते हैं कि पटना के श्री कृष्ण कृष्ण मेमोरियल हॉल में शिक्षा दिवस पर आयोजित कार्यक्रम में बापू के पाती दिखाते मुख्यमंत्री नीतीश कुमार। सीएम नीतीश कुमार ने बेस्ट प्लस ऐप का शुभारंभ किया, जिससे रियल टाइम मॉनिटरिंग होगी। डीबीटी से वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए छात्रों के प्रोत्साहन राशि का हस्तांतरण की शुरुआत की। बिहार स्वस्थ विद्यालय यानी कि 2022-23 पुरस्कार पोर्टल तथा पुरस्कार मार्गदर्शिका का भी विमोचन किया। डॉक्टर मनिंदर कुमार, डॉक्टर रेखा कुमारी की पुस्तक the basic of animal behaviour का लोकार्पण भी किया। बैंगल सुरक्षित शनिवार का शुभारंभ किया। आठवीं तक के बच्चे उस दिन बिना बैग के स्कूल जाएंगे। तो चलिए इस खबर को विस्तार से देखते हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने घोषणा की है कि स्कूलों में बच्चों को ठीक से पढ़ाने वाले शिक्षकों का वेतन बढ़ेगा। वहीं हिदायत भी दी है कि जो शिक्षक स्कूल में पढ़ाएंगे नहीं, उन्हें नौकरी से निकाल दिया जाएगा। यानी कि माननीय मुख्यमंत्री जी का साफ स्टेटमेंट है कि आप विद्यालय में हैं, आप टीचर हैं, शिक्षक हैं, सरकारी शिक्षक हैं और आप विद्यालय में अच्छी तरह से पढ़ा रहे हैं तो आपको विद्यालय में रखा जाएगा, आपका पेमेंट भी, वेतन भी बढ़ेगा। और आप बढ़िया से नहीं पढ़ा रहे हैं, विद्यालय नहीं जा रहे हैं, टाइम पास कर रहे हैं, तो आपको विद्यालय से निकाल भी दिया जाएगा, यानी कि नौकरी से हटा भी दिया जाएगा। उन्होंने शिक्षकों से अपील की कि आप लोग स्कूल जाएं और बच्चों को ठीक से पढ़ाएं। इसको लेकर उन्होंने पदाधिकारियों की आवश्यक कार्रवाई करने का निर्देश भी दिया है।
मुख्यमंत्री शुक्रवार को श्री कृष्ण मेमोरियल हॉल में देश के प्रथम शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की जयंती पर आयोजित शिक्षा दिवस समारोह को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने यह भी निर्देश दिया कि शिक्षकों की बहाली तेजी से कराएं। कहा कि सरकार में आने के बाद हमने अध्ययन कराया तो पता चला कि साढ़े बारह प्रतिशत बच्चे और बच्चियां स्कूल नहीं जाती हैं। मुस्लिम समुदाय और महादलित समुदाय के बच्चे इनमें सबसे ज़्यादा थे। इसके बाद इनके लिए पढ़ने का इंतजाम हम लोगों ने कराया। अब 0.5 प्रतिशत से भी कम बच्चे बच्चियां स्कूल से बाहर हैं, लेकिन हमारा लक्ष्य है कि सभी बच्चों को स्कूल भेजेंगे। उन्होंने कहा कि मेरे पहल पर बिहार में आईआईटी की स्थापना हुई। श्रीदेव अटल जी की सरकार में हम मंत्री थे। उस वक्त हमने एनआईटी के लिए तत्कालीन मानव संसाधन संसाधन मंत्री मुरली मनोहर जोशी से कहा था और उन्होंने इसे स्वीकार किया था। झगड़ा लगाने वालों के बहकावे में न आए। मुख्यमंत्री ने भाजपा नेताओं पर निशाना साधते हुए कहा कि आज़ादी की लड़ाई से उन लोगों का कोई लेना देना नहीं है, पर अपनी ही चीज़ों को दिल्ली में बैठे लोग प्रचार कराते हैं। आप लोग पुरानी चीज़ें भूले नहीं। उन्होंने पदाधिकारियों को निर्देश भी दिया कि आज़ादी की लड़ाई के बारे में और बिहार में कैसे कैसे बड़े शिक्षण संस्थानों का उदय हुआ, बदलाव हुआ, इसकी जानकारी भी नई पीढ़ी को दें। उन्होंने कहा कि कुछ लोग समाज में झगड़ा लगाने की कोशिश करेंगे, पर उनके बहकावे में कोई नहीं आए। बापू की हत्या किसने की, इसको भी आप लोग भूलिएगा नहीं। तो छोटा सा अपडेट हमने आपको दिया। यहाँ पे देख सकते हैं कि शिक्षा पे सबसे ज़्यादा खर्च किया जा रहा है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि अभी सबसे अधिक खर्च शिक्षा पर किया जा रहा है। बजट का इक्कीस प्रतिशत तक का हिस्सा पढ़ाई पर खर्च हो रहा है। हम लोग पच्चीस प्रतिशत शिक्षा पर खर्च करेंगे। हम लोगों ने लड़कियों के पढ़ने के लिए पूरी व्यवस्था कर दी है। इंजीनियरिंग, मेडिकल के क्षेत्रों में लड़कियों के लिए एक तिहाई सीटें आरक्षित है। लड़कियां पढ़ेंगी तो प्रजनन दर कम होगा और अपने बच्चों को भी शिक्षित कर पाएंगे। हिंदुस्तान पाकिस्तान के बंटवारे के खिलाफ थे मौलाना आज़ाद। मुख्यमंत्री ने कहा है कि आज़ादी के दौरान मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण थी। समाज में आपसी एकता को बनाए रखने में उनका योगदान था। वे हिंदुस्तान और पाकिस्तान बंटवारा के खिलाफ थे। मौलाना आज़ाद को देश का प्रथम शिक्षा मंत्री बनाया गया। शिक्षा के क्षेत्र में जितना काम हुआ सब उन्हीं की देन है। हम लोगों ने वर्ष 2007 में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के जन्मदिन के अवसर पर शिक्षा दिवस मनाने की शुरुआत बिहार से की। जब राज्य में हम लोगों ने इसकी शुरुआत की तो उसके बाद केंद्र सरकार से भी हम लोग को अनुरोध किया। वर्ष 2008 से पूरे देश में इनके जन्मदिन को शिक्षा दिवस के रूप में मनाए जाने लगा। तो एक छोटा सा अपडेट हमने आपको दिया दोस्तों। इस तरह का और भी कुछ अपडेट आएगा। देख सकते हैं कि विश्व में अव्वल होना है तो शिक्षा का अलावा कोई रास्ता नहीं है, चंद्रशेखर जी का स्टेटमेंट दिया हुआ है। मौलाना आज़ाद की जयंती पर आयोजित शिक्षा दिवस कार्यक्रम में शिक्षा मंत्री ने कहा, कील कांटे भरे रास्तों को सुगम बनाती है शिक्षा। मुख्यमंत्री ने कहा, हम शिक्षा का विकास करना चाहते हैं। यहाँ पे देखिए एक स्टेटमेंट और आया है, उसका भी हम देते हैं। बाहर होंगे नहीं पढ़ाने वाले शिक्षक, पढ़ाने वालों का बढ़ेगा पैसा, सीएम कहा बजट का इक्कीस प्रतिशत हिस्सा शिक्षा पर खर्च हो रहा है, इसे पच्चीस प्रतिशत करना चाहते हैं। सरकारी स्कूलों में आज से हर शनिवार को बिना बैग आएंगे बच्चे। तो एक छोटा सा अपडेट हमने आपको दिया दोस्तों। इस तरह का और भी कुछ अपडेट पाना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल पे बने रहें। और भी कुछ अपडेट आएगा। यहाँ पे देख सकते हैं क्या क्या है। यहाँ पे देखिए, मुख्यमंत्री ने फिर पूछा कि बापू की हत्या किसने की है। बेस्ट प्लस ऑफ से की जाएगी स्कूल व शिक्षकों की निगरानी, यानी कि स्कूलों ने easy school tracking system app best को भी लॉन्च किया है। इस ऐप के माध्यम से पाँच किमी के दायरे में स्थित सरकारी स्कूलों की मॉनिटरिंग संभव हो सकेगी। विद्यालय खुलने का समय, विद्यालय में शिक्षकों व विद्यालयों की उपस्थित व मध्याह्न भोजन आदि के बारे में जानकारी इस ऐप के माध्यम से मिल जाएगी। यानी कि अब ये सारा रिकॉर्ड आपका रखेगा कि आप विद्यालय में किस टाइम से पढ़ाने गए हैं, किस टाइम से विद्यालय ओपन हो रहा है, ये सारा का सारा आपको ऐप से ही निगरानी रखा जाएगा। तो एक छोटा सा अपडेट हमने दिया, और भी कुछ अपडेट आएगा तो उस अपडेट से भी रूबरू जरूर करवाएंगे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।